जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं आईपीएल के मैच नंबर 49 के बारे में। दोस्तों ये जो मुकाबला है वो साढ़े तीन बजे खेला जाएगा, जो कि दोस्तों चेन्नई वर्सेस मुंबई के बीच में होगा। कल दो मुकाबले हैं, साढ़े सात बजे भी एक मुकाबले हैं। तो दोस्तों इस मुकाबले की मैं पूरी डिटेल एनालिसिस साथ में आपको पाँच टीम की कॉम्बिनेशन इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर पाएंगे fantasy ऐपों में, वो चाहे हेड टू हेड हो, एसएल हो या फिर जीएल हो। तो तीनों ही फॉर्मेट में जीतने के लिए तैयार हो जाइए, ये वीडियो आपको ईजिली विन करवा देगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको यहाँ पे पिच रिपोर्ट भी मिल जाएगी, कौन से प्लेयर चलेंगे, कौन नहीं चलेंगे, किनको रखना है, किनको नहीं रखना है, कौन विकेट्स लेंगे, वो सारा कुछ डिटेल में बात करेंगे, ताकि आपको सारा कुछ समझ में आएगा कि कल कल के मैच में कौन चलेंगे और कौन आपके लिए कप्तान हो सकते हैं और कौन नहीं हो सकते हैं। तो डिटेल में बात जानने के लिए पूरे वीडियो में बने रहेंगे और पूरे अंत तक वीडियो को देखेंगे। और हमारे वीडियो को एक बार ही फॉलो करिए, आप ईजिली दोस्तों हर मैचों में विनिंग करने का यहाँ पे आदत आपको लग जाएगा। तो हमारा जो प्रेडिक्शन होता है वो ईजिली बहुत ही अच्छा क्रैक करता है और अच्छी टीम होती है जो आपको ईजिली विन करवाती है। तो थोड़ा भरोसा करके हमारे चैनल पे आप भरोसा करिए तो आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो चलते हैं पहले यहाँ पे आपको वेन्यू की बात करते हैं। तो जो ये मुकाबला है वो एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जाएगा, जहां पे कल के मैच में बारिश होने की संभावना रहेगी। टेम्परेचर आपको 28 के आसपास देखने को मिलेगा। साथ में जो एवरेज स्कोर है वो 166 की है। हालांकि इससे थोड़ा ज़्यादा स्कोर बन सकता है अगर बारिश नहीं हुई। हालांकि बारिश होगी फिर भी मुझे लगता है 170 के आसपास स्कोर आपको देखने को मिलेगा। जो पिच है वो थोड़ी बैटिंग फ्रेंडली है, लेकिन इस मैच में ये जो पिच है वो यहाँ पे आपको बॉलिंग फ्रेंडली नहीं, मतलब एवरेज रहेगी, मतलब विकेट्स भी गिरेंगे और रन्स भी बनेंगे। तो प्रॉपर बैलेंस पिच रहेगी। तो आपको यहाँ पे आपने टीम में बॉलर्स, बैट्समैन और सभी आपको ऑलराउंडर भी रखने पड़ेंगे, तभी आप इस मैच में जीत पाएंगे। हालांकि जो स्पिनर्स है वो थर्टी परसेंट विकेट लेते हैं और जो पेसर्स हैं वो अच्छा खासा विकेट लेते हैं, सेवेंटी परसेंट विकेट लेते हैं। तो थोड़ा सा आप डिपेंड पेसर पे रहेंगे इस मैच में तो आपको फ़ायदा हो सकता है। तो ये पूरी पिच की कहानी थी, इसी पिच को समझकर आप इजीली बना सकते हैं अपना टीम। अब चलते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पे टीम कंपेरिजन बताते हैं कि कौन सी टीम इस मैच में चल सकती है, मतलब कौन जीतेगी। तो चेन्नई की बात करें, रिसेंट के पाँच मुकाबले में दो मुकाबले जीते हैं, एक मुकाबला नो रिजल्ट रहा और दो मुकाबले लॉस किए हैं। मुंबई की बात करें तो ये रिसेंट के पाँच मुकाबले में तीन मुकाबले जीता है और दो मुकाबले लॉस किया है। इस मैच में मुंबई की जीतने के चांसेस 58% है और 42% मात्र यहाँ चेन्नई की जीतने की चांसेस है। हालांकि दोस्तों मुझे लगता है यहाँ पे इस मैच को मैं अभी बताता हूँ थोड़ा सा कि यहाँ पे आपको कौन जीतेगी मैच को। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बात करें, जब ये आपस में रिसेंट के पाँच मुकाबले में भिड़ते हैं भिड़े हैं तो यहाँ पे एक मुकाबला नो रिजल्ट रहा था और तीन मुकाबले चेन्नई ने जीते हैं और एक मुकाबला ही मात्र मुंबई ने जीता है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मुंबई की थोड़ी सी यहाँ पे कमजोरी है कि ये आपस में भिड़ते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पे जल्दी मैच हार जाते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे मेरे प्रेडिक्शन चेन्नई की तरफ से रहेगी। अगर आप कुछ सोचते हैं कौन जीतेगा तो वो हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, लेकिन मेरी प्रेडिक्शन यहाँ पे चेन्नई की तरफ से रहने वाली है। तो चेन्नई की तरफ से आप अपना दाव खेल सकते हैं। तो ये पूरी पिच की कहानी मैंने बताई आपको, आपको मैंने पूरी डिटेल दिया टीम कंपेरिजन। अब चलते हैं आपको प्लेयर एनालिसिस बताते हैं कि कौन से प्लेयर इस मैच में चल सकते हैं और किनको अपनी टीम में आपको रखना है। ये रिसेंट के पाँच मुकाबले की Dream11 पॉइंट्स है, तो यहाँ से आपको और भी अंदाज़ा लग जाएगा कि कौन से प्लेयर चलेंगे। तो यहाँ चार पाँच मैचों में देख रहे होंगे एवरेज स्कोर इनका रहता है, जो Dream11 पॉइंट रहता है जडेजा का वो अच्छा खासा रहता है, तो इनको आप ट्राई कर सकते हैं अपने इस मैच में। और हालांकि दोस्तों हर मैच में इनको ट्राई करना है, हर लीग में ट्राई करना है, कप्तान भी ट्राई कर सकते हैं, इस मैच में चलेंगे। ग्रीन की बात करें इस मैच में अच्छा चल सकते हैं, इनको भी आप की प्लेयर के तौर पर रख सकते हैं और कप्तान भी बना सकते हैं। पीयूष चावला फ्लॉप रहेंगे, डी कॉनवे की फ्लॉप होने के चांसेस है, लेकिन आप हेड टू हेड और एसएल में इनको कप्तान और अपनी टीम में रख सकते हैं। साथ में गायकवाड़ की बात करें तो गायकवाड़ के भी फ्लॉप होने की चांसेस इस मैच में बहुत ज़्यादा है, तो ये गायकवाड़ भी फ्लॉप रहेंगे, तो इनको भी ट्राई नहीं करना। हालांकि ट्राई करना चाहते हो तो कप्तान और वाइस कप्तान ना बनाए तो आपको फ़ायदा होगा। ईशान किशन कुछ रन बना सकते हैं, हालांकि मोस्ट प्रोबेबली फ्लॉप ही होंगे। सूर्य कुमार यादव चलेंगे इस मैच में भी अच्छे खासे रन बना सकते हैं। तुषार देशपांडे एक विकेट निकाल कर दे सकते हैं आपको। मोइन अली इस मैच में अच्छा चल सकते हैं, मोइन अली को आप ट्राई कर सकते हैं एज अ कप्तान, और ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही बढ़िया करेंगे इस मैच में, तो आपको फ़ायदा हो सकता है। दुबे की बात करें तो 20 या 30 रन बना सकते हैं इस मैच में, हालांकि कैमियो खेल सकते हैं, बढ़िया कैमियो खेल सकते हैं, तो आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन हो सकते हैं। टी वर्मा की बात करें तो ये भी इस मैच में चल सकते हैं, कुछ अच्छा रन बना सकते हैं, वाइस कप्तान के ऑप्शन होते हैं ग्रैंड लीग के टीम में, हेड टू हेड और एसएल में नहीं रहेगी। रहाणे की बात करें, रहाणे फ्लॉप रहेंगे इस मैच में, तो इनको ट्राई करना नहीं है आपको। हालांकि कप्तान और वाइस कप्तान तो बिल्कुल नहीं ट्राई करना, अगर आपने टीम में शामिल करना चाहते हो तो कर सकते हैं, दस या बीस पॉइंट देंगे। तीक्षणा की बात करें तो ये एक विकेट निकाल कर इस मैच में दे सकते हैं, कप्तान की भूमिका में नहीं रहेंगे, नहीं वाइस कप्तान की भूमिका में एज यूजुअल इसको ट्राई कर सकते हैं। रोहित शर्मा बहुत ही ज़्यादा फ्लॉप चल रहे हैं, हर मैचों में फ्लॉप रहते हैं, तो इस मैच में आपको तीस या चालीस रन बनाकर जरूर दे सकते हैं और कप्तान के ऑप्शन जरूर रहेंगे इस मैच में। टीम डेविड की बात करें तो इनका मौका मिलता है तो बीस या तीस पॉइंट आपको निकाल कर दे सकते हैं, तो हालांकि कप्तान और वाइस कप्तान नहीं बनाएंगे इनको, लेकिन एज यूजुअल अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। पथिराना की बात करें तो ये इस मैच में दो विकेट निकाल कर आपको दे सकते हैं, तो इनको कप्तान ट्राई कर सकते हैं आप, आपको फ़ायदा हो जाएगा। जोफ्रा आर्चर भी इस मैच में आपको अगर खेलते हैं तो दो विकेट निकाल कर आपको दे सकते हैं, तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हैं, हालांकि फॉर्म में नहीं है। बात करें दोस्तों यहाँ पे एक खान, तो एक खान इस मैच में एक विकेट निकाल कर आपको दे सकते हैं, तो इनको भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन कप्तान और वाइस कप्तान के ऑप्शन नहीं होते हैं।
एम एस धोनी भी फ्लॉप रहेंगे। दीपक चहर की चलने की संभावना अगर इस मैच में खेलते हैं तो एक या दो विकेट निकाल कर दे सकते हैं, तो ये भी एज अ रिस्की प्लेयर के तौर पे कप्तान हो सकते हैं आपके। हालांकि दोस्तों कार्तिकेय की बात करें तो ये भी इस मैच में खेलेंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि विकेट निकाल कर देंगे। हालांकि एक आध विकेट निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है उसमें भी डाउट है, तो ये आप ट्राई कर सकते हैं। हालांकि मैंने सारे प्लेयरों को बता दिया कि कौन इस मैच में चलेंगे कौन नहीं चलेंगे, उसी हिसाब से आपको अपनी टीम में शामिल कर लेना सभी प्लेयरों को। अब चलते हैं आपको पांच टीम की जो कॉम्बिनेशन है वो दिखा देता हूँ कि कौन से प्लेयर कहाँ पे रखने हैं आपको, हेड टू हेड में किनको रखने हैं, एसएल में किनको रखने हैं और जीएल में किनको रखने हैं। तो पांच कॉम्बिनेशन में पहले से बनाकर रखा हूँ, पहली बारी करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये मेरी पहली कॉम्बिनेशन है जिसको मैंने हेड टू हेड की डिजाइन किया है। यहाँ पे मैंने आपको बताया था जो कि दोस्तों ड्वेन कॉनवे इस मैच में नहीं चलेंगे, लेकिन मैंने इनको कप्तान बनाया है। जो आपके अपोनेंट है इन्हीं को कप्तान बनाएंगे क्योंकि ये रेगुलर फॉर्म में है। हालांकि इस मैच में फ्लॉप ही रहेंगे, लेकिन अगर कप्तान बनाते हैं आपको तो भी कोई आपको नुकसान नहीं होगा, आपके अपोनेंट भी बनाएंगे तो कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। हालांकि इस टीम से जाए आपको फ़ायदा ज़रूर होगा, आप इजीली हेड टू हेड का मुकाबला जीत सकते हैं। हालांकि इस टीम को आप मिनी जीएल में ही ट्राई करें, ग्रैंड लीगों की टीम में इनको ट्राई ना करें तो आपको फ़ायदा मिल सकता है। अब चलते हैं आपको दूसरी टीम दिखाते हैं जो कि ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं आप। हालांकि मिनी जीएल के लिए डिज़ाइन है ये। मिनी जीएल इन सेंस आप तीन चार पाँच और दस वाले जो लीग होते हैं उस लीग में आप ट्राई कर सकते हैं, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। कप्तान जडेजा हैं और वाइस कप्तान देख पा रहे हैं सूर्य कुमार यादव है। चेंजेस आपके ऊपर है, टी वर्मा को भी आप ट्राई कर सकते हैं इस मैच में, हालांकि मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। हालांकि मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि जो रोहित शर्मा इस मैच में चल सकते हैं, मैंने इनको जगह नहीं दिया है। अगर आप चाहें तो ईशान किशन का जगह रोहित शर्मा को रख सकते हैं, आपको ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिल सकता है इस टीम से, लेकिन मैं थोड़ा रिस्क लेते हुए इनको हटाया है। अब चलते हैं तीन कॉम्बिनेशन आपको और दिखाते हैं जो कि ग्रैंड लीग की टीम है। तो ये पहली टीम है जिसको मैंने ग्रैंड लीग के डिजाइन किया है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे मैंने वाइस कप्तान रोहित शर्मा और कप्तान देख पा रहे होंगे परती राणा को रखा है। अगर आप इंटरचेंज भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। ये टीम भी बहुत ही बेहतरीन है, इस टीम से आप इजीली ग्रैंड लीग का मुकाबला जीत सकते हैं। अब चलते हैं आपको तीसरी टीम दिखाते हैं, मतलब चौथी टीम दिखाते हैं जो कि और भी रिस्की टीम है। जहाँ पे मैंने बताया था कि गायकवाड़ इस मैच में फ्लॉप रहेंगे और आर्चर दो विकेट निकाल कर दे सकते हैं। तो गायकवाड़ अगर इन केस चलते हैं, कुछ रन बना सकते हैं, तीस चालीस रन बना दिए तो आपके लिए फ़ायदेमंद ऑप्शन हो जाएंगे और यहाँ पे आपको दिखा सकते हैं। लेकिन मैं एज ए रिस्की पिक ही रखा हूँ, अगर आप सेफ ऑप्शन में जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, हालांकि मैंने रिस्की के लिए इनको रखा है। अब चलते हैं आखिरी टीम की तरफ। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि मोइन अली भी इस मैच में चल सकते हैं और टी वर्मा भी चल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे कप्तान और वाइस कप्तान दोनों को रखा है। अगर चेंजेस करना चाहते हो तो कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। तो ये मेरे पांच कॉम्बिनेशन थे, पांचों कॉम्बिनेशन को आपको लगा लेना है। इनकेस इनमें से मैं मुझे कोई चेंजेस करनी होगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा, इंस्टाग्राम पे कर दूंगा, तो वहाँ पे ज़रूर जुड़ेंगे और एक बार ज़रूर हमारे टीमों को ट्राई करें। अगर आपको फ़ायदा हो तो ज़रूर हमारे चैनल को आकर SUBSCRIBE करें, साथ में थोड़ा सपोर्ट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।